साशनिक हिंसा ने दिया नई तमंचा संस्कृति को जन्म सपा मुखिया अखलेस यादव का भाच्वा सरकार परतंच सपा अध्यक्ष अखलेस यादव ने सुमवार को फिर प्रदेश की करन विवस्था के मुद्दे पर भाच्वा सरकार को गेरा उन्होंने रामपुर वे नौडा की दो अलगलग घटनाओं का जिकर करतुए कहा कि प्रदेश में सासनिक हिंसा ने नई तमंचा संस्कृति को जर्म दिया है अखलेश ने ट्वीट किया कि उतर प्रदेश के रामपुर में एक इस्थानी कारोबारी के घड़ ड़केती और उसकी पत्मी नावालिक बेटी के साथ सामुक दिसकर्म की जगन्ने घटना से पूर प्रदेश में दैसत व्याप्त हो गई है ऐसे अपराद उतर प्रदेश में कानुन व्यवस्ता के भाषपाई दावों का खोगला पनुजागर करते हैं उतर प्रदेश प्रशासन ने भी उतनी लापरवाई बढ़ती है प्रदेश में शासनिक हिंसा ने नई तमंचा संसकर्ती को जन्म दिया है पट्री पर नहीं आ रही सुअस्त सेवाई है अकिलेश ने का कि मुख्यमंतरी की लाग गुजनाओं और स्वास्त मंतरी की तथा कतिच शापमारी के बाबजूद प्रदेश की स्वाश्त सेवाः पट्री पर नहीं आ रही है जैसे भाजपर सरकार विकास क्यार मोर्चे पर विफल साबित हुई है वैसे ही मरीजों को दवा और इलाज मोहिया कराने में भी नाकारा साबित हुई है। राज़प सरकार ने जनता को मेंगाई, ब्रहस्ट अचार और सिर्फ परिशानिया ही दी हैं राज़धानी लखनों के स्पतालों की हालत भी सोचनी हैं